हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Sudarshan. स्वागत है आपका 100BitDarsh के और एक नई वीडियो में। और आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि session tracking क्या होती है किसी भी servlet के अंदर और session tracking करना क्यों ज़रूरी हो जाता है किसी भी servlet के अंदर as a developer. So without wasting time let get started. और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो हमारी servlet की प्रीवियस वीडियोज़ है वो अभी तक आपने नहीं देखी है तो चैनल पर जाके देख लीजिए। सो, पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि session tracking क्या है। Session का मतलब होता है एक स्पेसिफिक इंटरवल ऑफ टाइम और ट्रैकिंग का मतलब होता है कि किसी भी ऑब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड करना। तो session tracking एक टेक्निक है जो कि यूज़र का डेटा मेंटेन कर लेती है, उसकी स्टेट मेंटेन कर लेती है और ये हम session management के लिए यूज़ करते हैं किसी भी servlet के अंदर। अब session tracking करना क्यों ज़रूरी हो जाता है वो पहले समझ लेते हैं कि जब भी हम ब्राउज़र पे रिक्वेस्ट भेजते हैं तो वो एक http protocol specific request होती है और एक http protocol एक स्टेटलेस प्रोटोकॉल है। मतलब http protocol किसी भी यूज़र की स्टेट को मेंटेन नहीं कर सकता। अब उससे समझने के लिए यहाँ पे मैंने एक डायग्राम निकाली है। अब ये क्लाइंट है, सर्वर पे ये रिक्वेस्ट भेज रहा है, http protocol specific request है। जैसे ये रिक्वेस्ट यहाँ पे चली जाएगी, ये रिक्वेस्ट प्रोसेस होगी, प्रोसेस होके इन द रिस्पॉन्स क्लाइंट को दी जाएगी। अब आफ्टर द सम टाइम, मतलब कुछ वक्त बाद, जब यही क्लाइंट, यही यूज़र जब वापस रिक्वेस्ट भेजेगा सर्वर के ऊपर, तो उस वक्त उस सर्वर पे उस यूज़र की कोई भी स्टेट नहीं होगी, उस यूज़र का कोई भी डेटा स्टोर किया गया नहीं होगा। उसकी वजह से इस रिक्वेस्ट को भी ये server as a new request समझेगा और इसे न्यू रिक्वेस्ट की तरह ही प्रोसेस करके इसका भी रिस्पॉन्स क्लाइंट को दे देगा। तो हमें यही प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए हम यूज़ करते हैं session tracking. और इसे session को ट्रैक करने के लिए हमारे पास चार टेक्निक्स होती है। एक तो होती है कुकी की क्लास होती है, हिडन फॉर्म फील्ड होती है, यूआरएल रीराइटिंग होती है और एचटीटीपी session होता है। और ये चारों टेक्निक्स हम आने वाले लेक्चर्स में देखने वाले हैं कि हम किस तरह ये चारों टेक्निक्स यूज़ करके किसी भी यूज़र की session को ट्रैक कर सकते हैं। और अब session tracking का एक मैं एग्जांपल दे देता हूँ। यहाँ पे मैंने ब्राउज़र पे एक session tracking का एग्जांपल, यहाँ पे मैंने इक्लिप्स खोल लिया है, यहाँ पे मैंने एक फॉर्म बना लिया है और यहाँ से मैं एक index dot H T M L से एक यूज़र नेम servlet वन पे भेज रहा हूँ। यहाँ पे मेरा servlet वन है, तो servlet पैकेज के अंदर servlet वन है। यहाँ पे मैंने उसे गेट कर लिया है और यहाँ पे एक मैसेज दे दिया है, हेलो यूज़र नेम, जो भी यूज़र नेम रहेगा, welcome to the our website. और यहाँ पे मैंने एक एच रेफ दे के servlet टू की मैपिंग कर ली है, go to the servlet two. जैसे ही आप, आप इसके ऊपर क्लिक करोगे हाइपरलिंक पे तो आप चले जाओगे servlet टू पे। और यहाँ पे भी मैंने यूज़र नेम गेट कर लिया है और servlet टू एक मैसेज दे दिया है और यहाँ पे भी hello user name welcome back to the website ऐसा और, और एक मैसेज servlet टू पे दिया है। तो अब देख लेते हैं कि क्या जब हम रन करेंगे तो क्या इस यूज़र की स्टेट मेंटेन रहेगी। तो मैं इसे रन कर रहा हूँ, नेक्स्ट बोल दिया, फिनिश बोल दिया। यहाँ पे एक बीना ने बीना का नाम डाला है, hello Beena, welcome to our website. और जैसे ही आप गो टू servlet बोलोगे, आप देख सकते हो हेलो नल, यहाँ पे उस यूज़र की कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आई है, उसकी स्टेट मेंटेन नहीं रही। हम जैसे ही servlet 2 पे चले गए उसका इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे नहीं मिली। तो यही यूज़र की स्टेट हमें मेंटेन करनी है, इसका सेशन ट्रैक करना, किसी भी यूज़र का सेशन ट्रैक करना है। तो अगली वीडियोस में हम देखेंगे कि किस तरह हम किसी भी यूज़र की स्टेट मेंटेन कर सकते हैं, उसका डेटा अगले servlet पे भेज सकते हो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you guys and see you in the next video.